मारास्ट के लातूर से एक महिला सिक्सिका की पिटाई का मामला सामने आया है बता जा रहा है कि सिक्सिका पर घर के बाहर पेशाप करने का आरोप लगा कर पडोस में रहने वाले पती और पतनी ने क्रिकेट बैट से उसकी पिटाई कर दी पीडिका की शिकायत पर पुलिस ने मामला दर्च कर जाच शुरू कर दी है पिटाई से बुरी तरह घायल हुई महिला सिक्षिका को अस्पताल में भरती कराया गया जहां हाथ में प्लास्तर चणने के बाद उन्हें अस्पताल से छुट्टी दे दी गई इसके अलावा उनके शरीर पर चोटो की भी निशान मिले है आरोपी पती और पतनी पीडि सिक्षिका का घर सौ मिटर की दूरी पर है गटना को अंजाम देने के बाद से दोनों अब तक फरार है इस मामले की जाच पुलिस कर रही है कहते हैं हाथ की बुनाई हुए वस्तुओं का कोई तोडनी होता जी हाँ चाहे फिर घर की सजावट की वस्तुओं हो या फिर कोई पहनावा यदि आपको देश के हर कोने की वस्तुओं या कपड़े खरीदने की चाह रखते है तो नागपुर में आया है हैंड लूम एक्सपो कम दाम में बहतर कॉलिटी जहां आपको मिलेगा बच्पन से लेकर बुढ़ापे तक की सभी जीवन उपयोगी वस्तुओं साथ ही कुर्टा दुपट्टे तूट फाशन जुवैलरी घर सजावट की वस्तुओं या बिहार का सिल्ख कोसा खादी लखनों का चीकनवर्ग बुज़रात की बाननी मध्यप्रदेश की माहेश्वरिसल राजस्तान और करनाटक की सिल्ख साडी जम्मू कश्मीर की प्रसिद्ध साडिया समेथ सभी राज्यों की प्रसिद्ध साडिया मिलने का एक मात्रिस्तान अब नागपूर में आया है जी हाँ, हमारा पता बेशप कौटन मैदान BCA स्टेडियम के पास सदर नागपूर 15 अक्टूबर से लेके 28 नमबर तक ले सकते है इस एक्जिविशन का लाव तो जल्दी कीजिए और पहुंच जाईए इस एक्जिविशन में